आपके gb whatsapp पे यहाँ पे you need the official WhatsApp to login वाली समस्या आई थी और आपने क्या करा, आपने अपने gb whatsapp को डिलीट कर दिया, या तो कुछ ऐसा इंटरफेस आया होगा, या आपके gb whatsapp में किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या आई थी, आपने अपने gb whatsapp को डिलीट कर दिया और आप लोग चाहते हो कि किसी भी प्रकार से मेरे सारे चैट वापस आ जाए, तो आज मैं आपको बताऊंगा कि आप लोग अपने सारे चैट को कैसे वापस ला सकते हो। लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप लोग चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आप लोग वीडियो देखते हो लेकिन चैनल को कोई सब्सक्राइब ही नहीं करता है, तो यहाँ से चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अब चलिए मैं आपको बताता हूं कि आपने अपने फोन से gb whatsapp को डिलीट कर दिया था या डाटा क्लियर कर दिया था, तो आप लोग सारे चैट को वापस कैसे लाएंगे। तो सबसे पहले मैं आपको अपने फोन का gb whatsapp दिखाना चाहूंगा। यहाँ से देखेंगे, मैं अपने फोन का gb whatsapp open कर रहा हूँ, तो यहाँ से ओपन हो रहा है, कोई भी मुझे समस्या नहीं आ रही है। तो यहाँ पे ये सारे कुछ चैट्स हैं, मैं आपको इसका बैकअप लेके दिखाऊंगा। यानी कि देखिए सबसे पहले तो बात यहाँ पे ये है कि आपने अपने फोन से gb whatsapp को डिलीट किया था, तो मैं भी यहाँ से क्या करता हूँ, अपने फोन से gb whatsapp के सारा डाटा को यहाँ से क्लियर कर देता हूँ। क्लियर ऑल डाटा मैं आप, आपके सामने से कर रहा हूँ, देख रहे हैं ऑल डाटा कर दिया। अब देखिए मैं इसे ओपन करता हूँ तो प्योर यहाँ पे क्या कहते हैं सिंपल न्यू जैसा ओपन हो रहा है। अब देखिए मैं क्या करूंगा, कहीं भी वीडियो में कट भी नहीं लगाऊंगा, जो आप लोग कहोगे भाई अपने वीडियो एडिट कर दिया है। तो यहाँ पे देखेंगे आपको क्या करनी है, नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करनी है आपको फिर से gb whatsapp को डाउनलोड करके। अब देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है, रिस्टोर बैकअप पे क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिक यहाँ से बैकअप लेगा और रिस्टोर फिनिश हो जाएगा और ऑटोमेटिक यहाँ से मुझे बैक कर दिया। अब देखेंगे मैं फिर से gb whatsapp को ओपन करता हूँ तो यहाँ से देखिए ओपन हो गया, यानी कि मेरे फोन में gb whatsapp में कोई समस्या नहीं थी इसलिए ओपन हो गया। लेकिन आपके वाले में तो यहाँ पे you need the official WhatsApp to login वाली समस्या आ रही थी, तो आप लोगों के यहाँ से बैकअप हो जाएगा और बैकअप होने के साथ साथ कुछ ऐसा यहाँ पे और नोटिफिकेशन आएगा, यानी कि आपका व्हाट्सएप ओपन नहीं होगा, लेकिन आपके फोन में बैकअप आ जाएगा। बैकअप आ गया, अब उस बैकअप को आपको क्या करनी है, आपको नॉर्मली व्हाट्सएप में ट्रांसफर करनी है। नॉर्मली व्हाट्सएप पे आप कैसे ट्रांसफर करेंगे चलिए उसे मैं आपको बताता हूँ। तो देखिए सबसे पहले आपको क्या करनी है, यहाँ से अब आपको gb whatsapp को कुछ नहीं करना है। सबसे पहले आप क्या करना, प्ले स्टोर को ओपन करना, आपको व्हाट्सएप में ट्रांसफर करनी है तो व्हाट्सएप को पहले डाउनलोड तो करना होगा ना। यहाँ से व्हाट्सएप को यहाँ से सर्च कर लेंगे, व्हाट्सएप मैसेंजर को डाउनलोड कर लेंगे और यहाँ से इसे ओपन कर लेंगे। अब आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है, आपको आ जाना है अपने फोन के फाइल मैनेजर में। फाइल मैनेजर में आने के बाद यहाँ से ऐसे कुछ फोल्डर दिखेगा आपके फोन में, तो यहाँ पे आ जाना है और यहाँ पे देखिए आपको एक फोल्डर मिलेगा एंड्रॉयड नाम का, तो आप इस पर क्लिक करना। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको मीडिया वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक फोल्डर बनेगा com dot G B WhatsApp. अब आपको com dot G B WhatsApp वाले पे क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए gb whatsapp नाम का एक फोल्डर है, इसी में सारा आपका जो डाटा है बैकअप है सब इसी में है। तो आपको क्या करना है, पहले आपको इसे रीनेम करना है, रीनेम इसका इसका नाम मिटाना है। तो आप लोग मैं इस पर लॉन्ग प्रेस करता हूँ, थ्री डॉट पे क्लिक करता हूँ और यहाँ से रीनेम वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। तो यहाँ से देखिए gb whatsapp है, मैं इसको रीनेम करके व्हाट्सअप कर दूंगा, तो आपको भी इसे व्हाट्सअप कर देनी है। अब व्हाट्सअप करने के बाद आपको देखिए ध्यान से देखने क्या करना है, आपको इस पर लॉन्ग प्रेस करके इसे यहाँ से कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आपको क्या करना है, इंटरनल स्टोरेज में आना है। फिर यहाँ पे आने के बाद देखिए आपको आना एंड्रॉयड में, और एंड्रॉयड में आने के बाद फिर से आपको मीडिया में आना है। और मीडिया में आने के बाद यहाँ पे देखिए जो आपने व्हाट्सअप को डाउनलोड किया था उसी के नाम से एक फोल्डर बनेगा। कहाँ पे, कॉम डॉट व्हाट्सअप लिखा हुआ है, आप इस पर क्लिक करेंगे और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से उसे पेस्ट कर देंगे और यहाँ से पेस्ट करने के लिए आपको नीचे मिलेगा पेस्ट का आइकन, यहाँ से आप लोग पेस्ट कर देना। आप लोग जैसे यहाँ से पेस्ट करते हो आपका सारा डाटा व्हाट्सअप में आ जाएगा। और देखिए आएगा नहीं, आपको क्या करना है, व्हाट्सअप को फिर ओपन करना है, ठीक है। व्हाट्सअप को ओपन करने के बाद वहाँ पे आपको लुकिंग बैकअप्स का एक ऑप्शन मिलता है, उस पर क्लिक करेंगे, थोड़ा सा लोडिंग लेगा और वहाँ पे आपका बैकअप रिस्टोर हो जाएगा। और कहीं कोई दिक्कत आती है तो आप लोग प्लीज़ यहाँ नीचे जरूर कमेंट करना, या आप हमें Telegram पे मैसेज कर सकते हो, Telegram ग्रुप का लिंक यहाँ नीचे मिल जाएगा, तो आप लोग Telegram ज्वाइन करके वहाँ पूछ सकते हो और आपका सारा डाटा यहाँ से वापस आ जाएगा, कहीं भी कोई समस्या नहीं आएगी। और इस प्रकार से आप लोग gb whatsapp को डिलीट करने के बाद भी अपना डाटा यहाँ से रिकवर कर सकते हो। लेकिन लास्ट में मैं सही कहना चाहूँगा कि जब आप लोग नॉर्मल व्हाट्सअप को ओपन करते हो तो वहाँ पे आपको लुकिंग बैकअप्स का एक ऑप्शन मिलता है, आप लोग उस पर क्लिक करना, तभी जाके आपका सारा बैकअप आ जाएगा।